सर, Blue World City के वाटर फ्रंट डिस्ट्रिक्ट में कहा जा रहा है कि एक आर्टिफिशियल लेक बन रही है। बेसिकली ये है क्या और इसके बेनिफिट्स क्या होंगे वहाँ के रेजिडेंट्स को?
सबसे पहले Blue World City के हम वाटर फ्रंट डिस्ट्रिक्ट की लोकेशन को डिस्कस करते हैं। लोकेशन कहाँ पे है? अगर आप गेट नंबर वन से एंटर होते हैं और स्ट्रेट रास्ता लेते हैं तो आप जाके समा रिवर पे, जो समा रिवर बेसिकली एक दरिया है जो मोटरवे को क्रॉस करता हुआ अगली साइड पे जाता है, उसके ऑपोजिट साइड पे सारा वाटर फ्रंट ब्लॉक आता है। इस तरफ जो है वो जनरल का सेक्टर फाइव, फाइव एक्सटेंशन, सिक्स एक्सटेंशन, ये वाला सेक्टर आता है और उस तरफ जो है वो आपका वाटर फ्रंट ब्लॉक बनता है। वाटर फ्रंट ब्लॉक के अंदर सोसाइटी ने चूंकि उसको मार्केट इस तरह से किया है कि उस ब्लॉक के अंदर हम तमाम उस तरह की कम्युनिटीज़ लेके आएंगे जो मेंबर्स ने पहले पाकिस्तान में नहीं देखी होंगी। Blue World City चूंकि अपने प्रोजेक्ट को एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर प्लान करता है, उसको मार्केट करता है। टूरिस्ट डेस्टिनेशन इसलिए कि इस वक्त अगर देखें तो जो टॉलेस्ट हॉर्स मैस्कट्स हैं दुनिया में वो Blue World City की साइड पे हैं। इनके गेट्स की एलिवेशन देखें सबसे प्यारी हैं। अगर आप इसे देखते हैं वाटर थीम पार्क जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा थीम पार्क होगा वो Blue World City की साइड पे बनना जा रहा है। इसके साथ साथ बुर्ज अल अरब का रेप्लिका हो गया, फोर्सेस कैडेट कॉलेज हो गया और डिफरेंट इस तरह के फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स हैं जो अपनी साइट पे वो लेके आ रहे हैं। इस तरह वाटर फ्रंट डिस्ट्रिक्ट जो होगा इसके सेंटर में एक Artificial Lake बनाई जाएगी और उस Artificial Lake के सराउंडिंग में हाई राइज कमर्शियल होंगे। जिस तरह आप दुबई में जाते हैं आपको लमायर का कॉन्सेप्ट मिलता है। लमायर चूंकि ऑलरेडी capital smart city अपनी साइट पे ले आया है। इस तरह आप देखते हैं पार्क सिटी में तो जिस तरह डाउनटाउन कंसेप्ट यहाँ पे आपको मिलता है कि सेंटर में एक Artificial Lake है, सराउंडिंग में सारे कमर्शियल्स हैं। इस तरह का कॉन्सेप्ट कोई होगा जो वाटर फ्रंट ब्लॉक के अंदर आएगा। Right now water front block में सोसाइटी को मैसिव स्पीड से डेवलपमेंट नहीं कर रही। जब इसमें डेवलपमेंट स्पीड से करेंगे, ज़मीन पे चीज़ें क्लियर होंगी और साइट पर डेवलपमेंट आपको फिजिकली नजर आएगी, उसके बाद हम चीज़ को डिस्कस कर सकते हैं कि Artificial Lake कैसे बनेगी, उसके सराउंडिंग में जो विलाज होंगे या कमर्शियल प्लॉट्स होंगे वो किस तरह से होंगे। अब इस बारे में कुछ भी क्लियर नहीं है, बट Blue World City की मैनेजमेंट ने अपने मास्टर प्लान में वाटर फ्रंट ब्लॉक के अंदर डेफिनेटली Artificial Lake को रखा हुआ है, जहाँ पे नेबरिंग जो विलाज होंगे वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होंगे, क्योंकि अगर वाटर फेसिंग विला पिंडी Islamabad में रहते हुए अगर आपको मिल रहा है तो डेफिनेटली उसकी अपनी एक वर्थ है, क्योंकि जैसा कराची के लोगों को समंदर से एक बहुत ज़्यादा रगबत होती है, बहुत अच्छा लगता है समंदर, और पिंडी Islamabad के लोगों को डेफिनेटली पहाड़ हैं। अब दोनों के ऑपोजिट अट्रैक्शन है, कराची के लोगों को पहाड़ अच्छे लगते हैं और पिंडी Islamabad के लोगों को समंदर अच्छा लगता है। तो इमेजिन करें कोई सोसाइटी हो जिसके अंदर ये दोनों चीज़ें एक ही जगह पे आ जाएँ तो उसकी फ्यूचर में वर्थ क्या बनेगी। तो Blue World City का वाटर फ्रंट कुछ इसी तरह का ब्लॉक है।